नमस्कार गोरखनात का उचित आदर सदकार किया इससे तकस्री गुरु अति प्रसंद्र होकर गोरखनात ने राजा एक फल दिया और कहा कि यह खाने से वस्दे जवराम बने रहेंगे कभी बुढापा नहीं आएगा सदेव सुन्दर्ता बनी रहेगी यह चमतकारी फल देकर गोरखना वहां से चले गए राजा ने फल लेकर सोचा कि उन्हें जवानी और सुन्दर्ता की क्या विशक्ता है चूंकि राजा अपने तीसरी पत्नी पर अतिदिक मोहित थे अता उन्होंने सोचा कि यह फल पिंगला खा लेगी तो वह सदेव सुन्दर और जना जवान बनी रहेगी यह सोच कर राजा ने पिंगला को वह फल दे दिया राणी पिंगला धर्थरी पर नहीं वलकि उसके राजा के कोतवाल पर मुहित थी अर्था प्रेम करती थी यह बात राजा नहीं जानते थे जब राजा ने वह चमतकारी फल राणी को दिया तो राणी ने सोचा कि यदी वह फल यदि कोतवाल खाएगा तो वह लंबे समय तक उसकी इक्छाओं की पूपती कर सकेगा रानी ने हैं सोच का चमतकारी फल कोतवाल को दे दिया वह कोतवाल एक वैश्या से प्रेम करता था और उसमें चमतकारी फल उसे दे दिया ताकि वैशिया सदेव जवान और सुन्दर बनी रहे वैशिया ने फल पाकर सोचा कि यदि वह जवान और सुन्दर बनी रहेगी तो उसे यह नर्ग जैसा काम हमेशा करना पड़ेगा नर्ग समान जीवन से मुक्ती नहीं मिलेगी इस फल की सबसे ज़्यादा जरूत हमाई राजा को है और राजा हमेशा जवान रहेंगे तो लंबे समय तक प्रजा को भी सुख सुधायन देता रहेगा यह सोचकर उसमें चमतकारी फल राजा को दे दिया राजा वाफल देखकर हत्प्रब रह गए राजा ने वैश्या से पूछा कि यह फल उसे कहां से प्राप्त हुआ वैश्या ने बताया कि यह फल उसे कोतवाल ने दिया है रथरी ने तुरंत कोतवाल को बुलावा लिया परज़ाद से करती हैं पत्निके प्रेम के नाभाव से भ्रथरी के इमन में वैरागी जाग गया और विपना संपून राज़े विक्रमातित को सौपकर उजयन की गुफा में आ गये उस कुछा में ब्रथरी ने 12 वरसों तक तपस्या किये थी तो जैन में आज भी राजा भ्रधरी की गुरुफा दर्सनी स्थल की रूप में इस्थित है राजा भ्रधरी ने वैरागर पर वैरागर शतक की रचना की जो काफी प्रसिद्ध है और राजा भ्रधरी ने श्रंगार सतक की और नीदी सतक की भी रचना की है यह तीनों शतक आज भी उपलब्द हैं और पढ़नयोग है तो आपसे विनमर अन्रोध है कि इन तीनों शतकों को आप ध्यान से पढ़िए और अंत्में मैं यही कहूंगा कि मेरे इस चैनल को खुर्पया सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट कबरों से झांप